Hello friends, creative Sarita channel में स्वागत है आप सबका। आज हमने देखिए toran patti बनाया है, बहुत ही खूबसूरत, दोनों साइड से दिखा रही हूँ। मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो toran patti काफ़ी खूबसूरत है, तो चलिए हम इस toran patti को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चैन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो एक चैन देखिए हमने बना लिया है, ये दो, तीन, चार, चार चैन बनाने के बाद दो राउंड धागा हम इसे क्रोशिया में लपेटेंगे। ये नीचे वाला जो चैन है देखिए इसी के अंदर से हम धागे को निकाल के दो दो फंदा बंद करते हुए जाएंगे। ये हमारा ट्रिपल क्रोशिया है और बीच में फंदा जैसे बन जाएगा। फिर आगे देखिए हम चार चैन बनाएंगे और इसके आगे देखिए दो राउंड धागा में इसे लपेट के फिर ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसे फंदे के अंदर से देखिए यहाँ से इसके अंदर से हम धागे को निकाल के और दो दो फंदा बंद करते हुए इसको बना लेंगे। देखिए इसको हमने बना लिया है, दोनों में ये बीच में गैप है। और आगे देखिए हम धागे को खींच के अब डिजाइन बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये जो गैप है इसी के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं। तो एक बार मैंने धागा निकाल लिया है, दो बार, तीन, ये चार, पाँच, देखिए छः, छः बार हमने धागा क्रोशिया में लिया है। अब इसको देखिए हम यहाँ पे धागे को इस तरीके से क्रोशिया में लेंगे और जो ये फर्स्ट वाला देखिए फंदा जैसे बना है इसी के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के इस तरीके से अब देखिए इसके अंदर से हम धागे को निकाल रहे हैं। जो क्रोशिया में धागा है इसके अंदर हम दो धागा रख के इसको बंद करेंगे। तो देखिए हमने धागे को निकाल लिया है। देखिए हमने एक धागा, ये दो, दो धागा हमने निकाल के इसको बंद करेंगे। देखिए इसको हमने बंद कर लिया है। अब इसके आगे फिर देखिए हम दो धागा इसके अंदर रखेंगे। देखिए दो धागा है, अब इसको भी हम बंद करेंगे। देखिए यहाँ दो धागा इसके अंदर हम रख के इसको बंद करेंगे। इसी तरीके से दो दो धागा रख के इसको बंद करते हुए हम आगे जाएंगे। ये देखिए लास्ट का है, इसमें हमने तीन धागा है, इसको एक साथ बंद करेंगे।
ये देखिए एक पार्ट बन गया है। अब इसको हम घुमा लेंगे इस तरीके से और धागा देखिए हमें इस तरीके से लपेट के और फिर देखिए इसी फंदे के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं। तो एक बार हमने धागा क्रोशिया में निकाला है, ये दो बार, तीन, चार, पाँच, ये छः। तो छः बार देखिए धागा हमने क्रोशिया में लिया है। अब धागे को हम इस तरीके से क्रोशिया में लेंगे और देखिए जो फंदा जैसे है फर्स्ट वाला, अब इसी के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के अब इसको बंद करेंगे। देखिए हमने ये दो धागा ले लिया है। अब इसको हम बंद कर देंगे। फिर इसके अंदर देखिए दो धागा हमने निकाल लिया है। अब इसको बंद करते हुए दो धागा इसके अंदर निकाल लेंगे। देखिए दो दो धागा हम बंद कर रहे हैं। लास्ट में देखिए दो फंदा हमारा बचा है दोनों साइड का। अब इसको हम बंद कर लेंगे। तो देखिए एक डिजाइन हमारा बन गया है। अब देखिए फिर आगे हम चार चैन बनाएंगे। तो देखिए हमने चार चैन बना के दो राउंड धागा इसे लपेट के और फिर नीचे यहाँ से देखिए हम धागे को निकाल के दो दो फंदा बंद करेंगे। ट्रिपल क्रोशिया है, बीच में देखिए गैप बन रहा है। फिर आगे हम चार चैन बनाएंगे और दो धागा इसे लपेट के क्रोशिया में देखिए दो राउंड और यहाँ जो फंदा जैसे बना है इसी के अंदर से देखिए हम दो दो फंदा बंद कर रहे हैं। अब इसके आगे देखिए डिजाइन बनाना हम स्टार्ट करेंगे। तो धागे को हमने देखिए खींच लिया है। अब इस फंदे के अंदर से देखिए हम छः बार धागा इसे क्रोशिया में निकाल लेंगे। देखिए हमने छः बार धागा क्रोशिया में निकाल लिया है। इस तरीके से धागे को क्रोशिया में लेके और जो फर्स्ट वाला देखिए फंदा हमने बनाया है, अब इसके अंदर से देखिए यहाँ से अब इसको हम बंद करते हुए जाएंगे। तो इसके अंदर देखिए हमने दो धागा रख के इसे बंद करते हुए जाना है। दो दो धागा अंदर रख रख लेना है। आगे देखिए इसी तरीके से हम दो दो धागा रख के इसको बंद करते हुए जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे तीन धागा हमारा बचा है। फर्स्ट वाले पार्ट में तीन धागा बचेगा और सेकंड वाले पार्ट में दो ही रहेगा। तो देखिए इसको हम घुमा लेंगे और फिर देखिए इस फंदे के अंदर से हम धागे को छः राउंड इसे क्रोशिया में धागा निकाल लेंगे।
तो छः बार देखिए धागा हमने निकालने के बाद इस तरीके से धागा लेने के बाद देखिए यहाँ से हम इसके अंदर से देखिए धागे को निकाल के दो दो धागा इसके अंदर रख के इसको बंद करते हुए जाएंगे। तो देखिए हमने दो दो धागा रखते हुए बंद किया है। अब इसके बाद लास्ट का जो है दो फंदा बचेगा, इसको बंद करके। तो देखिए ये डिज़ाइन जैसे बना है। अब आगे हम फिर दो फंदा बना के फिर ये डिज़ाइन आगे बनाएंगे। तो इसी तरीके से हम इसको बना लेंगे। तो देखिए हमने इसको बना लिया है। इसकी लंबाई आप अपने दरवाजे के हिसाब से रखें, जितना बड़ा आपका दरवाज़ा हो उतना बड़ा इसकी लंबाई रखें। तो यहाँ पे देखिए हमने धागे को कट कर दिया है। अब इसके आगे दूसरा धागा लगाएंगे। तो देखिए जहाँ से हमने धागे को कट किया है वहीं से देखिए हम स्टार्ट कर रहे हैं। इस फंदे के अंदर से देखिए हम पहले धागे को जोड़ लेंगे। अब इसके बाद देखिए धागे हम यहाँ पफ बनाएंगे तो धागे को थोड़ा सा खींच के अब इस फंदे के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं। तो एक बार हमने धागा क्रोशिया में लिया है, ये देखिए दो बार, ये तीन, तीन बार हमने धागा देखिए निकाला है। अब इसको हम बंद करेंगे। अब आगे देखिए हम चैन बनाएंगे। तो हमने देखिए एक चैन बनाया, दो, तीन, ये चार, चार चैन बनाने के बाद देखिए जो हमने ये डिज़ाइन बनाया है हरे कलर से, अब इसके बीच में हम बंद करेंगे। यहाँ से देखिए इसके बीच के अंदर से हम इसको बंद कर रहे हैं सिंगल क्रोशिया से। देखिए अब इसके बाद फिर हम चैन बनाएंगे। देखिए एक बनाया, दो, तीन, चार। अब चार चैन बनाने के बाद देखिए ये जो फर्स्ट वाला फंदा बना है देखिए हरे कलर से, इस, इसके अंदर से देखिए हम एक राउंड धागा क्रोशिया में निकाले हैं, पफ बना रहे हैं। ये देखिए दो राउंड, ये तीन। अब इसको हम बंद करेंगे। इसके अंदर से देखिए धागे को निकाल के इसको हम बंद कर ले रहे हैं। और फिर आगे देखिए हम चार चैन बनाएंगे। और यहाँ देखिए ये जो हरे कलर से डिजाइन बने बनाया है इसी के बीच से इसे हम सिंगल क्रोशिया से बंद कर रहे हैं। फिर आगे चार चैन बना के फिर पफ बनाएंगे। तो देखिए इसके अंदर हम पफ बना रहे हैं। तीन राउंड धागा इसे क्रोशिया में निकाल लेंगे।
एक साथ इसको बंद करेंगे। देखिए इसके अंदर से धागे को निकाल के हम इसको बंद कर ले रहे हैं। तो इसी तरीके से ये लाइन हम आगे पूरा बना लेंगे आगे तक। तो देखिए एक साइड का ये हमने बना लिया है। अब इसके आगे हम टर्न करना बताएंगे। तो सबसे पहले देखिए चैन बनाएंगे। तो हमने एक चैन ये बनाया, दो, तीन, ये चार। चार चैन बनाने के बाद देखिए ये जो फंदा है इसी के अंदर हम सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर रहे हैं। अब इसके आगे देखिए एक सिंगल क्रोशिया हम और बनाएंगे। देखिए हमने दो सिंगल क्रोशिया बना लिया। अब इसके आगे फिर हम चार चैन बनाएंगे। इसको हम सीधा कर ले रहे हैं। अब इसके बाद देखिए हम पफ बनाएंगे इसके अंदर। तो एक बार देखिए धागा हमने क्रोशिया में निकाला है, दो, ये तीन, तीन बार धागा हमने क्रोशिया में ले लिया। अब इसको हम बंद करेंगे। इन फंदे के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के बंद कर देंगे। अब इसके बाद फिर हम चार चैन बनाएंगे। तो देखिए एक बनाया, दो, तीन, ये चार। चार चैन बनाने के बाद यहाँ बीच में यहाँ पे इसको हम सिंगल क्रोशिया से बंद कर देंगे इस तरीके से। आगे फिर हम चार चैन बना के पफ बनाएंगे। ये देखिए जो पफ बना है इसी के अंदर यहाँ से देखिए हम तीन राउंड धागा इसे निकाल लेंगे इसी फंदे के अंदर से। अब इस जो धागा हमने निकाल लिया है इसको हम बंद कर देंगे। देखिए इसके अंदर से हम धागे को निकाल के इसे बंद कर रहे हैं। आगे फिर चार चैन बना के फिर आगे जो हरा कलर का डिजाइन है देखिए बीच से यहाँ से इसमें हम बंद सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देंगे। तो इसी तरीके से हम आगे तक ये लाइन कंप्लीट करेंगे। इसको हमने पूरा बना लिया है। इसके आगे धागे को देखिए कट नहीं करना है। अब इसके आगे हम बनाएंगे। ये जो हमने सिंगल क्रोशिया से बंद किया है देखिए इसी के अंदर से हम धागे को निकाल के डबल क्रोशिया बनाएंगे। थोड़ा ढीला ही डबल क्रोशिया बना रहे हैं। एक ही फंदे में से देखिए हम धागे को निकाल के ये डबल क्रोशिया बना रहे हैं। तो थोड़ा ढीला ही डबल क्रोशिया बना लेना है। तो दो बार देखिए हमने बना लिया है दो डबल क्रोशिया। ये देखिए तीन, ये चार, पाँच, छः, सात, आठ। तो इसके अंदर देखिए हमने आठ डबल क्रोशिया बनाया है। अभी जो पफ है यहाँ पे, अब इसके अंदर देखिए हम सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर रहे हैं। इसको देखिए हमने बंद कर लिया है। ये डिजाइन इसी तरीके का बनेगा। फिर आगे देखिए हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं, तो जो ये सिंगल क्रोशिया है इसी के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल के थोड़ा ढीला ही डबल क्रोशिया बना लेना है। एक ही फंदे में से देखिए हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं, तो यहाँ पर भी हम आठ डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो फ्रेंड्स video अच्छा लगे तो video को लाइक कर देना। तो हमने देखिए इसमें आठ डबल क्रोशिया बना लिया है। अब इसके बाद ये जो पफ है इसके अंदर देखिए हम सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देंगे। तो आगे इसी तरीके से हम बना लेंगे ये लाइन। तो देखिए हमने दोनों साइड का बना लिया। ये जो चार चेन हमने बनाया था इसमें देखिए हमने छः सिंगल क्रोशिया बनाया है और यहाँ पे जो दो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था इसके अंदर हमने एक सिंगल क्रोशिया बना के फिर आगे देखिए छः सिंगल क्रोशिया बनाया है। आगे का डिजाइन हमने बताया है बनाना। तो देखिए इसके अंदर हमने मोती लगा लिया है, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है।
video अच्छा लगे तो video को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं हमारा video आपको कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ अगले video में एक नई डिजाइन के साथ। Thank you.